नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next9political byte. देखिए, वरुण गांधी अपने जो है तेवर को लेकर के और अपने टिप्पणियों को लेकर के, अपने भाषणों को लेकर के बेहद ज़्यादा चर्चे में नजर आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से सांसद वरुण गांधी इन दिनों बेहद ज़्यादा चर्चे में हैं, क्योंकि वो मुख्य तौर पर अपनी ही सरकार की आलोचना, यानी योगी आदित्यनाथ की सरकार की जो है आलोचना करते हुए नजर आ रहे हैं। अब हालांकि उनके नाम के आगे जो सरनेम जुड़ा है गांधी, और वो लगने के बाद अगर वो आलोचना करते भी हैं तो ये कोई खास बात नहीं है, लेकिन BJP में होते हुए भी वो आलोचना कर रहे हैं, ये बेहद बड़ी बात है। और वरुण गांधी को लेकर के भी बेहद ज़्यादा चर्चा बीते कई दिनों से तेज हो गई है। वरुण गांधी को लेकर के ये कहा जा रहा है कि वरुण गांधी जो है वो अब अपना पाला बदलने वाले हैं, यानी अपनी पार्टी जो है बदलने वाले हैं। वरुण गांधी शुरुआती दौर से अपने तेवरों को लेकर के चर्चा में रहे हैं। अभी उनका एक बयान काफ़ी ज़्यादा सुर्खियां बटोर रहा था कि उन्हें नेहरू गांधी इन सब की राजनीति से मतलब नहीं, उन्हें नेहरू से नफरत नहीं, उन्हें किसी से नफरत नहीं, वो बस देश को आगे बढ़ाने की राजनीति पे जो है ध्यान देते हैं। बस यही वरुण गांधी ने कहा था और कहा था कि इस देश में हिंदू मुस्लिम को लेकर के जो नफरत फैला दी गई है उससे इस देश को आगे बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन उसके बिल्कुल इतर अगर आप भाजपा की नीतियों को देखेंगे तो आपको साफ समझ में आएगा कि एक खास समुदाय को, एक खास धर्म को टारगेट करते हुए ये पार्टी नजर आती है। उसके बाद भी अगर पीलीभीत से उसी पार्टी के सांसद एकता का यहाँ पर भाषण देते हुए नजर आ रहे हैं, एकता की बात करते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये कई मायने में कई सारे संकेत देता हुआ नजर आ रहा है। वरुण गांधी पर राहुल गांधी भी टिप्पणी करने से अभी बच रहे हैं, लेकिन अंदरूनी सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है वो ये है कि आगामी जो 2024 के लोकसभा चुनाव है उससे पहले वरुण गांधी एक बड़ा कदम उठा सकते हैं, एक बड़ा फैसला ले सकते हैं। हो सकता है भाजपा से इस्तीफा दे करके वो कांग्रेस का दामन थाम ले, अपने परिवार की पार्टी में आ जाए। परिवार की पार्टी इस वजह से क्योंकि संजय गांधी का भी कांग्रेस को सींचने में एक बड़ा हाथ है। भले ही आज वरुण गांधी कांग्रेस से अलग हो, लेकिन वो भी जन्मे है राजनीति में कांग्रेस की वजह से। तो ये सारी चीजें साफ सीधे तौर पर अभी भाजपा के लिए उलझने जो है लगातार खड़ी करते हुए नजर आ रही है। बहरहाल आज की इस रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए next9political byte.